देश की सबसे बड़ी कार निरमाता कामप्टी मारूती सुजिकी जल्दी भारतिय बाजार में अपने घ्राकों को तौफा देने की तैयारी कर चुकी है इस फेश्टिवल सीजन के दोनार मारूती सुजिकी अपनी जबरदस नई कार शिर्फ को नए मॉडल के साथ लाने की प्लैनिंग कर चुकी है बता दे कि मार्किट में 2000-30 शिर्फ फेसलिप का इंतजार काफी लंबे समय से किया जा रहा था और इस कार को मार्किट में कई मौकों पर टेस्टिंग के दोनार भी देखा गया है शिर्फ भारतिय बाजार की एक सबसे पॉपलर कार है जिसको काफी जादा खरीदा और बेचा जाता है ये मिडल क्लास फैमिली वालों के लिए कार लेने का सपना कम प्राइस रेंज में पूरा करती है तो अगर आप भी अपने बजट सेग्मेंट में एक नई कार को तलाश रही है तो मारूतिय सुजगे के सबसे पॉपलर का शिर्फ मिलकल नए आंदास के साथ एसे वी अंदास में भारतिय बाजार में एंट्री लेने वाली है मार्केट में शिफ्ट को 2013 की हुए आटो एक्सपो में प्रदेशित किया गया था जब इसे कार के दिवाने लोग इस कार के नए मॉडल का इंतजार कर रही है सबसे बड़ा अपडेट तो कार का लुग मार्केट में बना रहा है क्योंकि ये कार अपनी सेग्मेंट में हैच्पे ग्रूप को पीछे छोड़ते वे एसे वी अंदास के साथ चल चुकी है और भारत में कई micro SUV कारों को काफी जाता टकर देती भी नज़र आ रही है तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हो जान लेते है कि मार्केट पे आने वाला 2030 मॉडल शिफ्ट कितना कारगर है और इस कार में क्या खुछ खास देखने को मिल जाता है तो वीडियो पे आप साफ साफ देख पा रहे है कि नेक जनरेशन 2030 मॉडल सामने आ चुका है आगरे कार नई नविली शिफ्ट किसी के दिलों में राश करनी के लिए एक बार फिर से तयार होके मार्केट में दस्तक देचुकी है देखा जाए तो शिफ्ट पूरी तरीके से बदल चुकी है फ्रेंट से देखा जाए तो इस कार को पुराने मॉडल के मुकाबले चौड़ा और बड़ा डिजाइन दिया गया है जिसके चलते अब शिफ्ट में और पी ज़्यादा स्पेस आपको मिल जाता है आने वाले पांच लाग रुपे के बजट सेग्मेंट में शिफ्ट को ऐसे भी अन्रास भी मिल चुका है फ्रेंट से देखे तो अब इस कार में बोरिंग हैटलेम्स को रिप्लेस करके LED प्रोजेक्टर हैटलेम्स का सेटप देखने को मल जाता है ने टाइम रेंडिंग लाइट्स के खुबसूरत का उम्मिनेशन जोकि शिफ्ट को मार्केट में और भी ज़्यादा खास बना रही है साथी साथ आने वाली शिफ्ट में नए डिजाइन वाली रैटेटाइन अपडेट ग्रिल का इस्तमाल भी क्रोम फिनिशिंग और मैट ब्लैक ऑप्शन में किया गया है जोकि आजकल काफी ट्रेंडिंग है और साथी साथ शिफ्ट में आपको सुजिकी का लोगो भी बिलकुर नया देखने को मल जाता है शिफ्ट की सबसे वड़ी खास बात कि इस कार को स्पोटी लुक भी दिया गया है जिसके चलते इस कार में एक स्पोटी बर्णाली वाले बंपर का इस्तमाल किया गया है जिससे ये कार पूरी तरीके से स्पोटी लुक के साथ सामने आ जाती है शिफ्ट में आपको Fog Lamp की बन्नाली भी देखने को मिल जाती है जोकि इस कार को मार्केट में खास मनाती है overall look के मामले में तो शिफ्ट मार्केट में तेहल का मचा रही है साइट प्रोफाइल से गवार किया जाए तो देख पा रहे है कि शिफ्ट में आपको उचा ग्राउंड के इनियन्स पुराने मॉडल के मुकाबले देखने को मिल रहे है क्योंकि इस कार को ऐसे भी रूप में ढाला गया है साथी साथ आने वली शिफ्ट में पुराने मॉडल के मुकाबले 17 इंच के बड़े टायर्स कमटिब फिटेट अलाइविल आप्शन के साथ दिखाई दे रहे हैं जो कि वाके में ही धूम मचा रहे हैं साथी साथ आने वली 233 शिफ्ट को पूरे 5 नए कलर कॉम्मिनेशन डूल टॉन थीम पे अधारित करके लाया जा रहा है जो कि शिफ्ट को काफी खास बना देता है आने वली शिफ्ट में इतना ही नहीं आपको न्यू हैंडल बार देखने को मिलते हैं जिसमें क्रोम फ्निशिंग का इस्तमाल भी किया गया है आने वली शिफ्ट को पूरे 5 नए कलर कॉम्मिनेशन डूल टॉन थीम पे लाया गया है और आने वली शिफ्ट में आपको दोनों साइट विंक स्प्रे में एक्शन कैमरे के परणाली जो कि इस कार को मार्केट में खास बना देती है यहां तो आपने बात कर ली है 2023 मॉडल शिफ्ट के लुक से लेगर डेसाइन की बाद चुकि मार्केट में हर केसी को दिवाना बना रही है जितना कार को भार से खुब सुरत बनाया गया है इस कार के इंजन तधा पावर के ही बारे में तो आने मली दोजरती शिफ्ट मोडल के अंदर आपको 1.5 डिटर का 3 स्लेंडर हाइप्री टेक्नोलजी के साथ पैट्रोल विकल्प आप्शन देखने को मल जाता है जो कि बड़ते पैट्रोल के दाम को चिनौती देने के लिए इस कार को और भी ज़्यादा पावर देता है अब हमारी भारत में आने मली शिफ्ट पूरी तरीके से फ्यूल अफिशन हो चुकी है इस कार के आउट्पूट के बात करें तो भारत के सड़कों पे ये इंजन आप्शन के बदौला शिफ्ट कार 82 PSP के मैक्सिम पावर आउट्पूट के साथ 120 एनम का टॉक्शन डेट कर पाने में शमत रखती है आने मली शिट में आपको 5-speed EMT और 5-speed manual transmission विकलप option मिल जाते है माईलिश की बात कर ले जाए तो भारत में मारोती सुजगे की कारेक सबसे जदा माईलिश देती भी नज़राती है और शिफ्ट का मुकाबला तो किसी कार से अब तक नहीं है क्योंकि अपने हैच पेक सेक्मेंट में भी भैतरीन प्रफॉर्मंस और माईलिश देती आई है और आने वाला नया मॉडल पूरी तरीके से HCV अधनास में ओफ रोडिंग के साथ ही साथ भैतरीन प्रफॉर्मंस और माईलिश देगा यानि प्रती लीटर में आपको 28 से लेकर 30 के आस्पास माईलिश इस कार के अंदर बताया जा रहा है जो कि है ना कब यहां तो गल्ले हमने भार्केट में आने वाली 2030 फे स्लिक शिफ्ट के लुक से लेकर डिसाइन और इस कार के जबरतस पावरफॉल इंजन की बाद चोकि यहीं से अंदास लग जाता है कि मार्केट में इस कार के अंदर कितने बड़े बदलाव किये गए है सबसे बड़ा बदलाव तो कार के लुके में ही करड़ा है क्योंकि इस कार का पूरी तरीके से स्थीवी अंदास में जो लाए जा रहा है अब बात कर ली जाए आने वली शिफ के इंटीरिय और फीचर्स के बारे में तो जितना कार भार से खुब सरत आपको नजर आ ली है उतना ही कार के अंदर एडवांस फीचर्स का स्थमाल भी किया गया है ब्लग लास फैबली वालों को और मद्धे वर्गी परिवारों को ध्यान में रखते वे शिफ जैसे सेग्मेंट के अंदर आपको भैतरेंग फीचर्स देखने को मिलने वाले है तस से जदा कनेक्टिविटी का टेकनालोजी फीचर्स शिफ को मार्केट में खास पना रेजपोर को ब्लैक तदो सिल्वर कॉम्बिनीशन के अपडेट के साथ वुरन का टचच अब भी दिया गया है जिससे ये कार प्रीमियम सेग्मेंट की कार नजर आती है दोनों साइट देखा जाये तो बिल्कुल नए डिसाइन के आटोमेटिक इसी इवेंट्स को भी चोड़ गया है और साथी साथ 1.2 इंच का सैमे डेटल इंच्टूमेंट कंसोल पैनल आप्शन भी देखने को मिल जाता है साथी साथ शिफ्ट के अंदर पुराने मॉडल से बड़ा 8 इंच का टच स्क्रीन इंफो टेट में इन सिस्टम ऑप्शन भी देखने को मिलता है जिसमें लेटेश टेकनोलची, एंड्रोइट आटो से लेकर एपल का अपले सपोर्ट नैविगेशन सिस्टम से लेकर UVI Connectivity Control और Voice Command जैसे functions को आप गार में बैठे बिठाए एकसिस कर सकते है जो कि आपके लिए बिलकुर नया अनुभब इस कार में होने वाला है एडिशनल फीचर्स पे गार किया जाए तो shift के अंदर आपको push and start stop पार डाली और इस कार में आपको पूरे wireless charging के साथ smart charging लेकर AUX का option भी देखने को मिल जाता है और साथी साथ music सुनने वालों के लिए shift के अंदर आपको पूरे 5 speaker options देखने को मिलते हैं जो कि हर मंस के add किये गए है जिससे कार और भी ज़्यादा मचा आपको देने वाली है इस कार का comfort look और इस कार का comfort space market में long drive हो या फिर short drive हो किसी भी तंग रस्तों पर इस कार को भगाया जा सकता है मगर 2023 model पूरी तरीके से STV अंदाज में है क्योंकि इस कार में अफोल सीट्स का इस्तमाल किया गया है पहली बारा ऐसा देखने को मिल रहा है कि सिफ जैसे देशी कार के अंदर आपको एक जबर दस अफोल सीट्स का सेक्षिन देखने को मिलता है इन कारों की सीटों की खास बात कि आप एक ही बटन दवा के शिफ की सीटों का एक्सिस कर सकते है और 14 तरीके तक फोल कर सकते है उक से लेकर हर चीज के मामले में शिफ पूरी तरीके से तैयार हो चुगी है बगर safety features के मामले में क्या मारूती Suzuki ने shift को भी अपने second generation platform पर design किया है क्या ये कार मार्केट में उतने ही शुरक्षी थे हैं जितनी कई कंपनों की कारे हैं तो जी हाँ आने वाली next generation 2003 shift जितनी बार से खुबसुरत और इतने advanced features के साथ दिखाई दीती है उतने ही कार के अंदर build quality जबर दस्ता आपको मिलने वारी है क्योंकि मारूती Suzuki ने अपने platform को ही change कर डाला है आने वाली जबी कारे second generation high tech platform पर इस्तमाल करके बनाई चारी है सकते हैं अगर आप इस कार को भेर बैटे ही book करना चाते हैं तो 2000 रुपे के token amount राशी के साथ इस कार को official या फिर dealership पे विजट करके भी book कर सकते हैं कीमत की बात करें जाए तो market में आने वाली next generation shift की starting कीमत 4.30 lakh रुपीज एक शिरू प्राइस होने वाली है और कार को पूरे 5 विकल्प option में launch किया जाएगा तो देरी के इस बात की अपने वेरेंड को जल से जल book करने के लिए comment box में जाएए अपना नाम और city का नाम लिख्या में comment करिए वीडियो पसंद आये तो like करिएगा मिलते हैं next interesting upcoming new caro के updates के साथ इसी channel पे धन्यवाद